हलो दोस्तो आपका स्वागत है मेरे यूटूब चैनल पर आसा करता हूँ कि आप अच्छे होंगे और आज हम आपके लिए लाए है चिकन ड्राइए देखे सबसे पहले हम एक किलो चिकन लेंगे अच्छा से वास करके और यह देखे इसमें हम सबसे पहले दही डालेंगे दो देख सकते हो आप अच्छे से मेगनेट करके इसको हम साइट में रख देंगे और इसके बाद जो हमारे मसाले हैं देख सकते हो आप खड़े मसाले काली मिर्च दाल चीनी साबूत धनिया और जीरा और दाल चीनी यह देखे ड्राइए इसको हम अच्छे से रोस्ट करेंगे दोस्तो आप या तो पैन ले या भी कड़ाई ले और इसको अच्छे से देखे भूना है और दोस्तो इसको जलाना निये और इसके बाद इसको ठंडा करना है ठंडा करके इसको फाइन इसका पॉडर तयार करना ये देखे जो हमारा स्टेप है तयार होरे देख सकते सब से पहले दोस्तों जो हमारा बारी कटा हुआ प्याज है वो डालेंगे देख सकते हूँ हमारा तेल करम हो रहा है इसमें पानी के छिटे वालेंगे देखेंगे हम और ये देखें बारी कटा हुआ प्याज और इसको सुनरा कलर आने तक इसको पकाते रहेंगे और कच्चे से हम चलाते रहेंगे दोस्तों वो देख सकते हो जो हमारा चिकन है वो भी अच्चे से मेगनेट हो जाएगा तब सक और यह हमारा प्याज एकदम देखे हम इसको ब्राउन करेंगे सुमेरा कलर आने देंगे और इसके बाद इसमें हम अदरक लेशन का पेश्ट डालेंगे जो हमने अदरक लेशन और हरी मिर्चि का पेश्ट तैयार कर था आप देख सके हो दोस्तों और दोस्तों इसको चलाते कल्ची ताकि जो हमारा जाने नीचे नाचिक है और देखने प्लकुल आयरन आपको मिलेगा कडाई देख्यों दोस्तों और जाने आज लो पुरा कलर आने देना इसको अच्छे से मेगनेक करना करना के देख सकते हो इसको पखाना के देख सक्ते हैं और इसमें हम एक पैकेट चिकन डराइब बनेगा आज जो राज कुकिंग रेसिपीज है आज यह देखे हमने मिर्ची अद्रक लेशन का पेस्ट डाल दिया और इसको अच्छे से भूनना कूप करना है दोस्तों और देख सकते हो हमारा एक किलो चिकन है तो चिकन हमने मेगेनेट करके रखा और देखे हो और आज अब अदम मेडियम है और आज एकदम मेडियम रखनी आपको जादा हाई अग्ड़ सलो भी नि करनी नहीं हो हमारा प्याद तेल पिलेगा और जादा तेज करोगे तो हमारा अपक्याद जल जा इसको सुने रहा होने तो दोस्तो और जो हमने चिकन है 1 kg magnet अच्छे से magnet हो गया इसको डालना इसको अच्छे से छलाना देख सकते आच्छे से कुब करना दोस्तो और एक बाद धज coch ..." सितन को हम रोस्त करेंगे पानी नहीं डालेंगे पानी डालेंगे पानी डालके क्या होगा की दोस्तो हमारा क्यों हमारा है पक करना दोस्तों और इसको जो हमारा प्लेट या आपके पाद ठाली जो भी यह रखकन हो उससे रख दे और दो तीन मिनद के लिए आप इसको ढखके रख दे और जो यह चिकन है अंदर तक पक जाएगा एकदम घूसी होगा बहुत देख सकते हैं और इसके बाद देखे दोस्त पकाना देख सकते हो और नमक और जो हमारा चिकन मसाला वो डालेगा और जो हमने मसाले पीच रखे बारिक आप देख सकते हो और नमक दोस्तों आप अपने हिसाब से डाले यह देखे आप इसमें धकन लगाएंगे आम 5-6 मिनट के लिए ताकि जो चिकन है हमारा एकदम इंकिल स्कॉल हो जायेगा जुसी और बाहर से देख लो आप कलर देख सकते हो चिकन का देखे दोस्तों चिकन डडराय है चिकन शुकावाथ ही वह एरी तैच्टी और यमी और एक वार सेवा का मौका जरून दे दोस्तों इतमें देखिए आप हम नमक और चिकन मसाला डाले तरो हमारे मसालें दोस्तों देख सकते हैं कैसे जो हमने खड़े साल artifacts बथा ज़र दआ 6 lip यह अल्साइब के घरेंगे और हमारा चिगन by 75 % बहूंता आई सकते हैं वन्हों देखें किसे तुछ टेयर मसाला की हम लास्त विफा देंगे यह देख गरम मसाला है बिल्कुल एकदम हमने पीश के बना रखा और यह देखे नमक डाल दिया है और हम इसमें चिकन मसाला एक पैकिट डालेंगे दोस्तों क्यूंकि गरम मसाला हमने डाला बिल्कुल एकदम इसको रोस्ट करना अच्छे से पकाना कडाई में फुल आईरन मिलेगा आपको दोस्तों देख सकते हो और इसमें देखे हम एक चिकन मसाला का एक पैकिट डालेंगे यह देखे और जो चिकन है उसी का चिकन का पानी में पकाना कोई पानी का यूज नी करना यह देखे हमने जो बचा-कुचा मसाला था वो भी डाल दिया और दोस्तों हमारी वीडियो दोस्तोट बिल्ख एसमें मिर्ची करेंगे एग जम जूलियन जो हमने मिर्ची काटते दोस्तों उससे गार्णिसिंग करेंगे और इसी के साथ राज कुकिंग चैनल धन्यवाद नमस्कार आप सबी का स्वागत अमारी रेशीपी जाद अचे जाद शेयर करें दोस्तों धन्यवाद